Bhagavad Gita जो गोरख प्रेस की है, स्वामी रामसुखदास महाराज की लिखी गई, इनको हम देखेंगे। इसमें अध्याय सत्रहवें श्लोक दसवें में अनाज के बारे में क्या कहा गया है। जो भोजन सड़ा हुआ, रस रहित, दुर्गंधित, बासी और जूठा है तथा जो महान अपवित्र मांस आदि भी है, वह तामस मनुष्य को प्रिय होता है। तामस मतलब जो एग्रेसिव हो, बहुत ज़्यादा जिसे गुस्सा आता हो या डिप्रेशन में रहता हो, उस तरह के इंसान को आप बोल सकते हो तामस। तो अगर एक इंसान को सेल्फ रियलाइजेशन के पाथ पे जाना है, अगर मन को शांत रखना है, तो उसे सड़ा खाना नहीं खाना है। रस रहित, रस रहित मतलब होता है जिसमें रस की मात्रा ना हो, जैसे फल और सब्जियों में रस होता है, मगर केमिकल प्रोसेस की वजह से जब उनको हम किसी तरीके से प्रोडक्ट बनाने की कोशिश करते हैं, पैक करने की कोशिश करते हैं, तो उनसे रस निकाल लिया जाता है, तो वो हो गया रस रहित। दुर्गंधित अगर कोई भोजन है मगर उसमें खुशबू मिला करके उसे सुगंधित बना दिया जाता है, मगर दुर्गंधित अगर वो है या फिर बासी है, बासी का यहाँ पे बहुत एक अच्छा डेफिनेशन दिया गया है। जल और नमक मिलाकर बनाए हुए साग, रोटी आदि पदार्थ रात बीतने पर बासी कहलाते हैं। जो भी चीज़ जल और नमक मिलाकर बना है वो रात बीत जाने के बाद बासी कहलाता है। तो इन सब चीज़ों को जो खाता है या फिर मांस आदि का सेवन करता है, उसे हम बोल सकते हैं कि ये अपवित्र है या फिर तामस है। ठीक है, तो Gita के अनुसार हमें तामस फूड नहीं खाना है, तामसिक फूड नहीं खाना है, Sattvic food खाना है। और इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना है या डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर सजेशन दें। Thank you.